दोस्तों अगर आपका भी pnb बैंक में अकाउंट है और आपका मोबाइल application का login आईडी और आप password भूल चुके हैं, यानी कि username और password अगर आप भूल चुके हैं mobile banking का, तो आपको कैसे उसको रिकवर करना है, वापस पता करना है, बहुत ही ज़्यादा आसान है। इसके लिए आपको अपने फ़ोन के गूगल प्ले स्टोर पर जाना है और यहाँ पर दोस्तों आपको सर्च करना है pnb mobile banking application. और जैसे आप सर्च करेंगे यहाँ पर देखिएगा pnb one करके यहाँ पर जो है मोबाइल application है pnb बैंक की। तो आपको सबसे पहले इस application को अपने फ़ोन पर डाउनलोड करना है और आपको इसको सबसे पहले डाउनलोड करके ओपन करना है। जैसे आप ओपन करेंगे तो आपको इसको अलाउ करना है। तो यहाँ पर देखिएगा अलाउ का ऑपरेशन जो है ऑप्शन है, तो हमने अलाउ कर दिया है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर user id हमें नहीं पता, तो इस username को पता करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले इसके नीचे लिखा हुआ है ट्रबल login, तो यहाँ साइन इन पे आप क्लिक करेंगे नीचे वाले पे, जैसे आप क्लिक करेंगे अब यहाँ पर देखिए दोस्तों आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे। तो आपको सबसे पहले username पता करना है, तो आपको ये वाला जो ऑप्शन है दूसरा वाला click your user ID, check your user ID, तो आपको यहाँ पर चेक your user ID पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे अब आपको सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर अपना बैंक खाता नंबर डालना है, अपना pnb बैंक का। और जैसे आप बैंक खाता नंबर डालेंगे उसके बाद आपको नीचे से यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर देखिएगा हमने अकाउंट नंबर एंटर कर लिया है। उसके बाद हम नीचे से इसको कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे अब थोड़ा सा टाइम लेगा और आपके नंबर पर जो आपके बैंक खाते में ऐड है उस पर एक ओटीपी आएगा, यानी कि वन टाइम password. आपको उस वन टाइम password को यहाँ पर एंटर करना है। चलिए दोस्तों हम यहाँ पर जो है ओटीपी का वेट कर लेते हैं। अब दोस्तों हमारा यहाँ पर ओटीपी आ चुका है। चलिए हम इस ओटीपी को यहाँ पर फिलअप कर लेते हैं। अब दोस्तों हमने ओटीपी यहाँ पर फिलअप कर लिया है। अगर आपको ओटीपी रिसीव नहीं होता है तो आप यहाँ पर कुछ देर बाद यहाँ पर टाइमिंग खत्म होने के बाद आपको सबसे पहले यहाँ पर रीसेंड करना है, दोबारा से ओटीपी मंगाना है। उसके बाद आपको नीचे से इसको कंफर्म करना है। जैसे आप कंफर्म करेंगे अब यहाँ पर देखिएगा आपका username आपको इजीली मिल जाएगा। चलिए अब इस username को आपको कहीं लिख लेना है। उसके बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पर नीचे दिख रहा होगा साइन इन, तो आपको क्लिक करना है। अब देखिएगा दोस्तों कि अभी हमें username पता चल चुका है, अब हमें password का पता करना है। तो आपको सबसे पहले जो आपको username आपको अभी मिला था, आपको सबसे पहले यहाँ पर उस username को एंटर करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर जो है साइन इन पे क्लिक करना है। दोस्तों जैसे हमने यहाँ पर साइन इन किया तो यहाँ पर देखिएगा उसके बाद आपके सामने यहाँ पर जो है आपके नंबर पर एक ओटीपी आएगा, यानी कि वन टाइम password, उसको आपको यहाँ पर एंटर करना है। चलिए हम ओटीपी यहाँ पर फिलअप कर लेते हैं। हमें ओटीपी रिसीव हो चुका है और हमने इसको यहाँ पर फिलअप किया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आपको नीचे यहाँ पर जो है कंटिन्यू का एक ऑप्शन दिखेगा, आपको बस यहाँ पर कंटिन्यू करना है। जैसे आप कंटिन्यू करते हैं अब दोस्तों आपको यहाँ पर एक नया पिन बनाना है, यानी कि अप, अपना password बनाना है। चलिए हम यहाँ पर चार नंबर का पिन बनाएंगे, वही पिन आपको यहाँ पर दोबारा से एंटर करना है। और जैसे हम इस चीज़ को दोनों को यहाँ पर फिलअप करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे से इसको जो है यहाँ पर सबमिट करना है। चलिए हम इसको सबमिट करते हैं। और दोस्तों सबमिट करने के बाद यहाँ पर देखिएगा यहाँ पर सक्सेस हो चुका है। अब हम इसको साइन इन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिएगा उसके बाद आपके सामने यहाँ पर अब आपको बस अपना पिन डालना होगा, जो भी आपने चार नंबर का पिन बनाया था आपको यहाँ पर बस अपना पिन एंटर करना है। उसके बाद आपका login हो जाएगा। फिलहाल दोस्तों यहाँ पर जो मेरे पास है एक मैसेज आ रहा है कि अभी मैंने जो है 180 दिन से ज़्यादा हो चुका है, इसीलिए मेरा जो है जो मैंने यूज़ नहीं किया था इसको, और यहाँ पर टाइम ज़्यादा हो चुका है, इस वजह से अभी मुझे क्या करना पड़ेगा, डायरेक्ट मुझे जो है विजिट करना पड़ेगा ब्रांच में, या फिर आप forgot कर सकते हैं password को। अगर आपके साथ भी दिक्कत आएगी तो आपको ब्रांच जाना होगा, और आपने अगर बहुत टाइम तक यूज़ नहीं किया है तो सबसे पहले बैंक से ही आपको इसको एक्टिवेट करना होगा।